आज मैं आप लोगों के साथ एक यूनिक रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो कि है महुआ। महुआ से हम एक रेसिपी बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी रहेगा। ये है कच्चा महुआ, हम इसको mahul के नाम से जानते हैं। जंगल में और इंटीरियर में जैसे ट्राइबल लोग इसको बहुत यूज़ करते हैं। और ये पकने के बाद ऐसा होके ये पेड़ से नीचे गिर जाता है। इसको ड्राई करके गांव के लोग और इंटीरियर में जो ट्राइबल लोग हैं वो इसको कलेक्ट करते हैं और इसको स्टोर करते हैं, प्रिजर्व करके रखते हैं साल भर के लिए। ये ड्राई फ्लावर है जो इसको मैं लेके आपके साथ शेयर कर रही हूँ आज एक पीठा का रेसिपी। महुआ के ड्राई फ्लावर को मैं लेके धो के अच्छे से पानी में भिगो के रखी हूँ। और यहाँ पे मैं ली हूँ छिलका वाला मूंग दाल, उड़द दाल और चावल। दो कप चावल में मैं एक मुट्ठी उड़द दाल और एक मुट्ठी छिलका वाला मूंग दाल लेके भिगो के रखी हूँ। और महुआ का फ्लावर को थोड़ा सा साफ़ करना पड़ता है। जब ये ड्राई होता है उस टाइम भी आप साफ़ कर सकते हैं। इसके अंदर छोटे छोटे, ये एक फूल है तो इसके अंदर जो छोटे छोटे इसके कुछ पार्टिकल्स रहते हैं फूल के, वो पोर्शन हमको निकाल देना चाहिए, या फिर इसको भिगो के रखने से भी उसमें से भी हम इसको निकाल सकते हैं। जैसे कि मैं इसको भिगो के रखी हूँ तो यहाँ पे भी इसको हम निकाल सकते हैं आराम से। इसका खुशबू बहुत ही अच्छा रहता है। जब ये कच्चा जंगल के अंदर कहीं पे भी रास्ते में भी इसका पेड़ पौधा रहता है तो वहाँ पे भी ये गिर जाता है नीचे, तो ये बहुत ही अच्छा खुशबू देता है। इसको हम साफ़ कर लेंगे। और मैं यहाँ पे वो चावल उड़द दाल के साथ इसको एक साथ पीस ली हूँ। और ये फर्मेंट भी करता है। छः सात घंटा चावल को भिगोने के बाद और ये महुआ फ्लावर को भिगोने के बाद दोनों को मैं मिला के पीस ली हूँ और उसको भी मैं छः सात घंटा रख दी हूँ। तो ये फर्मेंट हो चुका है। और ये है उसका फल। इस फल से निकलता है तेल, जो कि लोग इसको यूज़ करते हैं खाने में और ये स्किन के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। ये मार्केट में आ, साबुत भी मिलता है और ये ऐसे छिलका निकाल के काट के भी ये लोग मार्केट में बेचते हैं। इसका भी सब्जी बनता है और ये बहुत ही हेल्दी है। फूल में इसका भरपूर मात्रा में पोटेशियम, कैल्शियम, आयरन, फाइबर बहुत कुछ मिलता है। कैल्शियम भी इसमें है और कार्बोहाइड्रेट भी है, तो ये स्किन के लिए, हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है। इसका जो ये फल है, इस इसमें से तेल निकलता है, वो भी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। तो चलिए हम बनाते हैं इसका एक पीठा। यहाँ पे मैं एक पैन में ले ली हूँ थोड़ा सा तेल और उसमें मैं तड़का में डाल रही हूँ राई।
राई तड़कने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा उड़द का दाल। इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा हींग, थोड़ा सा अदरक को कद्दूकस करके और ग्रीन चिल्ली को छोटा छोटा एकदम काट के और कड़ी पत्ता छोटा छोटा काट के देंगे और धनिया पत्ता भी इसमें हम छोटा छोटा काट के ऐड करेंगे। और ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही बढ़िया रहेगा। मैं मेरे पास जो भिगो के रखी थी महुआ के फूल, उसको भी मैं इसमें ऐड करूँगी कच्चा। महुआ एक सीजनल फ्लावर है, यानी कि ये समर में ही खाली मिलता है, बाकी सीज़न के लिए इसको ड्राई करके लोग यूज़ करते हैं। महुआ प्लांट का फूल, पत्ता, उसका छिलका, उसका रूट यानी कि जड़, सारे में मेडिसिन बनता है। आयुर्वेदा में इसको लोग काफ़ी यूज़ करते हैं और ये एक सुपर प्लांट के नाम से भी जाना जाता है। महुआ के पत्ते को एक्जिमा के लिए यूज़ किया जाता है, जो कि एक स्किन डिजीज़ है, और इसका जो रूट है, उसका छिलका है, उसको भी काफ़ी यूज़ किया जाता है। माइग्रेन के लिए, टॉन्सिल के लिए और ब्रोंकाइटिस के लिए भी इसमें से मेडिसिन बनता है। महुआ के फूल हमारे बॉडी को ठंडक पहुंचाता है। गर्मी में ये खाली मिलता है, तो इसके लिए गर्मी का सीज़न में हम इसको जब मिलता है तो यूज़ कर सकते हैं। इस पैन में मेरा तड़का पूरा रेडी हो चुका है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा जो भिगो के रखी थी महुआ फूल, उसको मैं डाल रही हूँ ताकि वो खाते टाइम पीठा मुंह में एक एक आएगा तो बहुत ही अच्छा लगेगा। तो इसके ऊपर मैं डालेंगे बैटर। बैटर में थोड़ा सा नमक मैं ऐड की हूँ। महुआ फूल का टेस्ट थोड़ा सा मीठा रहता है और बहुत ही अच्छा एक खुशबू इसमें से मिलता है। बैटर को तड़का के चारों ओर हम कवर कर देंगे। चार या पाँच स्पून इसमें से यूज़ की हूँ मैं और थोड़ा सा थिक भी मैं इसको रखी हूँ। इसको हम कवर करके एक साइड पकने के बाद फिर हम इसको टर्न करके दूसरा साइड भी पका लेंगे। और ये हो चुका है, कवर कर दी मैं चारों ओर से उसको। नीचे से तड़के का जो खुशबू है इसके अंदर एनहांस हो जाएगा पीठा में और ये बहुत ही अच्छा लगेगा। ट्राइबल लोगों का ये एक इनकम सोर्स है, वो लोग इसको बेच के पैसा कमाते हैं और इसमें से अल्कोहल भी बनता है। इसका जो फल है, इसका फल को हम लोग टोल बोलते हैं और टोल का तेल यानी कि ऑयल निकाला जाता है उसमें से और वो स्किन के लिए काफ़ी हेल्दी होता है। इसको लोग खाने में भी यूज़ करते हैं इस तेल को। ये पीठा को अगर आप सरसों के तेल में बनाते हैं तो ये और भी टेस्टी लगता है, जैसे कि मैं सरसों के तेल में इसको बनाई हूँ। इसको मैं कवर कर दी हूँ। ये थोड़े देर होने के बाद एक साइड हम इसको टर्न कर देंगे। एक साइड हो चुका है, अब इसको मैं टर्न, देखिए कितना खूबसूरत दिख भी रहा है और ये बहुत सॉफ्ट और बहुत ही अच्छा टेस्ट भी लगता है और हेल्दी भी है ये पीठा। nandini's kitchen last में एक अंडरस्कोर लगाइए तो मेरे चैनल को आप सर्च भी कर सकते हैं।
और मैं हेल्दी और यमी फटाफट बनने वाला रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। आप अगर पहले बार मेरे चैनल देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, आपके पास नोटिफिकेशन जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी तो पहुँच जाएगा। आप देखें, बनाएं और घर में सबको खिलाएं। आज का ये mahua pitha का रेसिपी आपको कैसा लगा तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। एक एक लाइक करें, मुझे मोटिवेट करें ताकि मैं और भी अच्छा रेसिपी आप लोगों के लिए लेके आऊँ। और ये महुआ का पीठा हमारा तैयार हो चुका है, बहुत ही यमी और बहुत ही हेल्दी बना है। आप इसको दही के साथ, चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। फिर मैं कुछ नया लेके आऊँगी, तब तक के लिए बाय।